नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे कुछ ऐसे फूल वाले पोदे शेयर करूँगी जो कि भीशन गर्मी में भी बिना खाद पानी के भी लगातार हैं उन पर फूल खिलते रहते हैं ये ऐसे पोदे हैं जो तेज धूप को भी बरदास कर सकते हैं और दूप में भी बहुत हारे बरहे रहते हैं और उन पर इतने शुन्दर फूल खिलते रहते तौ चलिए जानते हैं को सबसे पहले दौस्तों ये है 있어서 यह यह बहुत है कुपशूरत प्लान्ट है यह केक्टिस काफी। पुर्षाइब काफी खुबसूर्थ होने के साथ साथ काफी हार्डी बहुत होता है बिना देख भाल के भी यह बहुत यासानी से ग्रो हो जाता है अगर आप इसे नर्शी से में लेने जाएंगे तो कई वेराइटी में आपको मिलेगा बहुत सार रंगों में भी आतर से बहुत यासानी से ग्रो हो जाता किसी भी मोसम में आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं हर मोसम में इसकी कटिंग लगा सकते हैं अगर आप इस्पोदे को कई दिनों तक पानी नहीं देंगे तो अभी बिल्कुल हराबरा रहेगा ग्रो करता रहेगा तो बिना खाद पाने भी खाद की भी जड़त होती दुसरा दूसरे बात करो धोस्तों यह कनेर का पोधा कनेर का पोधा भी काफी खुबसूत पोधा है यह भी दो वेराइटी में आता है देसी और हाइब्रेड जो देसी वेराइटी आपको रोडा स़ा यह पिंक रहाद होते साँ कर्याद रहते हैं, बहुत ही ःक्वाल सुझेट सरह हो रहेता हैं, उसक्ता प्लाइन के बिना रहते हैं मेरे राधा, चोटा सा बढ़ा है और इतनी तपती गर्मी में भी लगातार फूलों से भरा हुआ है तो इस पोधे को भी आप भीशन गर्मी में लगा सकते हैं लगातार फूल देता रहेगा दोस्तों अगला पोधा है दोस्तों ये है सदा बाहर सदा बाहर में भी दो वेराइटी आतिक hybrid जो विंका होता है और एक सदा बाहर सदा बाहर में लगातार 365 दिन फूल खिलते रहते हैं ये दो तिन रंगों में आता है एक light pink आता है एक dark pink आता है एक white color में आता है जब कहीं भी फूल नहीं खिलते हैं कहीं भी garden में आपको फूल नजर नहीं आएंगे तो ये एक ऐसा पोदा है जो आपके garden को रंग बिंगर फूलों से भर रखे हैं थैंगे अगर ये प्लाइंट में आप पानी नहीं देते कहीं दिनों तक तो भी इसमें इतने सुंदर फूल ऐसे ही खेले और खौद को इसको बिल्कुल बी जर्ट नहीं होती इसके पोदे को भी आप अपने गार्डन में भीशन गर्मी में एड़ कर सकते हैं बहुत ही सुनर फूल इसमें खिलते हैं अगला जो पोदा है वो पोष्ट लोक है दोस्तो यह भी सरकुरन प्लांट है और इसको ज्यादा पानी की जरत नहीं होती क्योंकि पत्यों में काफी सारा प गुलाब के फूल को भी यह माफ कर देता है इतने सुन्दर फूल इसमें खिलते बड़े-बड़े साइज के फूल खिलते दोस्तों और बहुत ही सुन्दर प्लांट है कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है कटिंग आप चिसकी अगर छोटी सी लगाएंगे तो क फूल है यह टिकोमा इसमें भी बहुत सुन्दर फूल किलते हैं इसमें भी कलर अप्शन आपको बहुत सारे मिल जाएंगे नर्सरी में और नर्सरी में आपको यह 60-70 रुपय का पोधा मिलेगा यह एक पर्मनेंट प्लांट है और बहुत ही हाड़ी प्लांट है कम देख भ को भी आप लगा सकते हैं क्योंकि बिना खाद पानी के भी पोधा लगातार इस तरह से सुन्दर सुन्दर फूल देता रहता है और तेज गर्मी गरम हवाओं का इस पोधे पर कोई असर नहीं होता इस तरह से इसमें फूल खिलते रहते तो इस पोधे को भी आप अपने गा आप बिल्कुल लगा सकते हैं तो दोस्तों ये थे ऐसे पोधे जो भीशन गर्मी में भी आपके गार्डन को रंग ब्रंग फुलो से भरे रखेंगे और बिना खाद पानी के भी कई किनों दिनों तक अगर आप इन पोधों को पानी नहीं देंगे फिर भी ये पोधे लगा